Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta at your loving and trustworthy platform Ready for Study. आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आज हम आपकी ज्योग्राफी की बुक का चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ेंगे, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है, तो आप स्टार्टिंग से एंड तक बने रहना, आपको बहुत मज़ा आएगा पढ़ते पढ़ते मेरे साथ। Crash Course का ये हमारा सेकंड चैप्टर रहेगा। इससे पहले हम क्या पढ़ चुके हैं? नेशनलिज्म इन इंडिया हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। इंट्रोडक्शन देखते हैं पहले हम इस चैप्टर का कि बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है। ठीक है, सबसे पहले चैप्टर के मतलब को समझना बहुत ज़रूरी है, कॉन्सेप्ट समझना, लर्न तो बाद में करते रहोगे। इंट्रोडक्शन देखते हैं, चैप्टर की स्टार्टिंग कैसे होती है। बिगिनिंग में एक बच्चे की स्टोरी है, हरीश नाम के बच्चे की। दिवाली के फेस्टिवल में वो अपने बच-, अपने पेरेंट्स के साथ जो है कहाँ जाता है, शॉपिंग करने जाता है, जैसे कि आप लोग जाते हैं। अब देखो, दिवाली हो गई, रक्षाबंधन हो गया, होली, ईद, कोई भी फेस्टिवल होता है, सबको मार्केटिंग करना बहुत पसंद होता है, स्पेशली गर्ल्स को। गर्ल्स को कपड़े पहनना, कपड़े खरीदना बहुत पसंद होता है, क्योंकि जितने भी कपड़े खरीदने उतने कम ही रहते हैं, राइट। तो ये क्या होता है, हम सामान खरीदते हैं, बाज़ार में जाते हैं, दिए मिल रहे होते हैं, है ना, कलर्स मिल रहे होते हैं, ड्रेसेस मिल रही होती हैं, प्लांट्स मिल रहे होते हैं, हर तरीके की चीज़ें मिल रही होती हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये क्या हैं? ये चीज़ें आपके प्रोडक्ट कहलाती हैं। ठीक है, अब ये जो प्रोडक्ट है ये कहाँ से बनता है, क-, कैसे आता है, बाज़ारों में कैसे आता है? जादू से तो आ नहीं जाता होगा, कहीं ना कहीं तो बनता ही होगा ना। तो ये जहाँ पे बनता है उस पूरे सेक्टर को हम बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। ठीक है, तो देखो, production of a goods in large quantities after processing from raw material to more valuable product is called the manufacturing. यानी कि हम रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके जब उस रॉ मटेरियल को वैल्यूएबल थिंग्स में कन्वर्ट कर देते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, मैन्युफैक्चरिंग। फॉर एग्जाम्पल, आपने जो कपड़े पहने हैं, मैंने जो कपड़े पहने हैं, जो पेन हम यूज़ कर रहे हैं, वो सब कुछ क्या है, प्रोडक्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं से तो बना है और इसको बनाने में हम रॉ मटेरियल का एग्जाम जो है इस्तेमाल करते हैं। फॉर, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमारी जो शुगर है वो कैसे बनी है, शुगर केन से बनी है। ठीक है, हमने जो कपड़े पहन रखे हैं वो कैसे बनते हैं, कॉटन से बनते हैं। कॉटन कहाँ से आती है, जो कॉटन का हम लोग प्रोडक्शन, जो एक तरीके से कॉटन की खेती करते हैं वहाँ से आता है। ठीक है, तो ये जो हम रॉ मटेरियल को एक वैल्यूएबल आइटम्स में कन्वर्ट कर देते हैं। अब जैसे मान लो आप गेहूँ हैं, गेहूँ का बिस्क-, गेहूँ को हम बिस्किट बनाने में इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो आप नॉर्मली गेहूँ खाते हो क्या? नहीं खा पाते आप, क्योंकि ग-, गेहूँ थोड़ी कोई खाएगा, जानवर थोड़ी है, है ना। तो हम क्या करते हैं, गेहूँ को इस्तेमाल करते हैं, उसको पीसते हैं, पहले धोते हैं, फिर पीसते हैं, फिर उसको हम फ्लोर बनाते हैं, यानी कि आटा बनाते हैं। उस आटे को फिर मैं, आटे का डो बना के तब हम रोटियाँ बनाते हैं। तो पूरा एक प्रोसेस है ना, यानी कि उस आटे को हमने वैल्यूएबल चीज़ में कन्वर्ट करने के लिए काफ़ी लंबे प्रोसेस का इस्तेमाल किया। ये पूरे प्रोसेस को ही हम क्या कहते हैं बेटा, मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं। ठीक है, जो मैन्युफैक्चरिंग है ना, ये क्या होता है, manufacturing fall in the secondary sector, यानी कि हमारी इकोनॉमी के जो थ्री सेक्टर होते हैं उसमें जो सेकेंडरी सेक्टर होता है, सेकंड सेक्टर होता है, मैन्युफैक्चरिंग का डिपार्टमेंट सेकंड सेक्टर में आता है। आपको पता है फर्स्ट सेक्टर में क्या आता है, एग्रीकल्चर आता है।
सेकेंडरी सेक्टर में या सेकंड सेक्टर में आपका मैन्युफैक्चरिंग आता है और टर्शरी सेक्टर जो है वो आपका सर्विस प्रोवाइडर सेक्टर कहलाता है, जिसमें डॉक्टर, टीचिंग वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। अगर एज आ टीचर मैं अपने आप को लूँ तो मैं टर्शरी सेक्टर में आती हूँ, ठीक है। और अगर आपके फादर या आपके घर में कोई भी आस पड़ोस में कोई किसी फैक्ट्री में जाके काम करता है, ठीक है, वो फैक्ट्री फिर चाहे किसी भी चीज़ की हो, तो वो क्या हो जाएगा, फैक्ट्री में काम करना और किसी चीज़ को बनाना जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में आता है, ठीक है। अब देखो, एक देश के डेवलपमेंट के लिए एक कंट्री की जो स्ट्रेंथ होती है उसको मेज़र करने का एक बहुत अच्छा पैमाना होता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। जिस कंट्री में इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा होंगी वो कंट्री उतनी ही ज़्यादा क्या होगी, फ्लॉरिश होगी, बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरस होगी और बहुत ज़्यादा मजबूत इकॉनमी वाली होगी, ठीक है। तो ये तो था आपका इंट्रोडक्शन। अब देखो, आपको समझ में आ गया होगा कि इंडस्ट्री क्या होती है। अब अगर हम बात करें कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है इसकी हमारे देश में इंपॉर्टेंस क्या है, तो जब भी पेपर में ये क्वेश्चन आए, देखो बेटा ये वाला क्वेश्चन ना कि what is the importance of manufacturing industry, ये क्वेश्चन में आ-, आपके पेपर में ना बोर्ड के एग्जाम्स में थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है या फिर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो आ सकता है। मेरी राइटिंग बहुत ख़राब है, please pardon me for my bad hand writing, okay. तो देखो, अगर हम बात करें इंपॉर्टेंस की तो ती-, तीन नंबर का क्वेश्चन या पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो आपने क्या करना है, पाँच के पाँच पॉइंट लर्न कर लेने हैं। आपका ये एक पूरा क्वेश्चन का मैं आंसर प्रिपेयर करके लेकर आई हूँ, ठीक है। तो आपने इसे याद करना है। तीन नंबर का आएगा तो तीन पॉइंट लिखना, पाँच नंबर का आएगा तो पाँचों पॉइंट लिख देना, ठीक है। तो आप तो फ़ायदे ही फ़ायदे में हूँ। स्टार्ट करते हैं। जब भी ऐसा इंपॉर्टेंस वाला क्वेश्चन पूछे तो आपने स्टार्टिंग कैसे करनी है, आपको स्टार्टिंग ऐसे करनी है कि manufacturing industries are the backbone of a country. एक कंट्री का बैकबोन होता है, रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है, क्योंकि एक देश की जो डेवलपमेंट है वो कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग पे ही जो है डिपेंड करती है। देखो, it help in modernising agriculture. हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है, हम क्यों प्रिमिटिव तरीके से खेती करें? अगर हमारे पास अच्छा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, हम अच्छे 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 इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम अगर अच्छे इक्विपमेंट का इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर और ग्रो करेगा, है ना। हम क्यों क्या कहते हैं, खाद का इस्तेमाल करें, हम फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करेंगे जो फैक्ट्रीज में बनती है, है ना। हम लोग इरीगेशन के लिए क्यों हम लोग बारिश पे, रेन पे डिपेंड करें, नहीं, हम तो क्या बनाएंगे, ट्यूबवेल बनाएंगे। तो एक तरीके से देखा जाए तो मॉडर्नाइजिंग करने में, एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइजिंग करने में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। सबसे बहुत इंपॉर्टेंट, ये तो अपने आप में जस्टिफाई सा स्टेटमेंट है कि manufacturing industries develop, development is a pre condition for the eradication of unemployment and the poverty and the hunger from the country. एक देश से गरीबी को, है ना, बेरोजगारी को और भुखमरी को दूर करने का एक बहुत बढ़िया सा मेजर है ये। क्या क्या है मेजर आपका? इंडस्ट्रियल ग्रोथ, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, it also aim at bringing down the regional disparities. अब इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो, मान लीजिए हमारे इंडिया में ही कुछ स्टेट बहुत ज़्यादा डेवलप हैं, ठीक है। आपने क्लास नाइन्थ में पॉवर्टी वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, पॉवर्टी ऐसा चैलेंज में, कि कुछ सेक्टर, कुछ आपके स्टेट बहुत डेवलप हैं, जैसे कि हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, पंजाब हो गया, ये बहुत डेवलप है। वहीं दूसरी तरफ अब अगर हम बात करें यूपी की, उड़ीसा की, बिहार की, तो ये कैसे, कैसे स्टेट हैं, ये थोड़े गरीब से स्टेट हैं।
तो हमारे को अगर इन स्टेट्स की जो रीजनल डिस्पैरिटी है, इकोनॉमिक डिस्पैरिटी है, इसको दूर करने के लिए क्या करना है, इन स्टेट में आपको मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को जो है स्टैब्लिश करना है, क्योंकि जहाँ भी इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश होंगी वहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, यानी कि रोज़गार मिलेगा, नौकरी मिलेगी। नौकरी मिलेगी तो वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ने के लिए भेजेंगे, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ने के लिए भेजेंगे, वो भी बच्चे भी आगे जाके अच्छी जॉब करेंगे, तो एक तरीके से उनका एक जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो क्या होगा, ऊपर उठ जाएगा। तो इससे क्या होता है ना, रीजनल डिस्पैरिटी जो है कम हो जाती है, यानी कि अब जो बिहार, उत्तर प्रदेश जैसे जो स्टेट हैं वो भी पंजाब, गुजरात, पंजाब, गुजरात, हरियाणा की तरह डेवलप हो जाएंगे, हम उनको भी ऊपर आ सकते हैं, अपलिफ्ट कर सकते हैं उनकी पोजीशन को, ठीक है। तो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस तो उसकी यही हो गई कि क्या कर सकते हो आप, आप किसी एरिया के इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हो इंडस्ट्रीज़ को इस्टेब्लिश करके, ठीक है, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। फिर हम बात करते हैं फॉरेन एक्सचेंज। अब फॉरेन एक्सचेंज का मतलब क्या होता है? अब देखो, अगर आपने शुगर केन से शुगर बनाया, ठीक है, चीनी बना ली, तो सारी चीनी का खुद खा जाओगे, शुगर हो जाएगा, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो जाएगी। तो क्या करेंगे हम, वो एक्स्ट्रा शुगर को हम बाहर के कंट्रीज़ में बेच देंगे, एक्सपोर्ट कर देंगे। तो अगर हम अपने देश का सामान बाहर के देशों में एक्सपोर्ट करेंगे तो क्या होगा, हमारे को वहाँ के बाहर के देशों की फॉरेन करेंसी मिलेगी। तो इससे क्या होगा, इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज बढ़ेगा। इसलिए हमारे को क्या करना है, अपनी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है। तो बहुत इंपॉर्टेंस रोल प्ले करती हैं हमारे फॉरेन एक्सचेंज को बढ़ाने में हमारी इंडस्ट्रीज़, ठीक है। तो इस, इसकी जो इंपॉर्टेंस है उसको कम करके मत आंकना आप भी, ठीक है। It help in transforming raw material into a wide variety of furnished goods of higher value. यानी कि देखो, अगर आप रॉ मटेरियल बेचोगे, मान लो आप शुगर केन बेचते हो, पाँच आप गन्ने बेचते हो सौ रुपये में, तो आप तो खुश हो गए। लेकिन आपने कभी सोचा है कि अगर आप उन शुगर केन्स को शुगर में कन्वर्ट कर देंगे और अपनी एक किलो दो किलो चीनी चीनी बेचेंगे तो वो आपकी ज़्यादा पैसे में बिकेगी। तो इसीलिए क्या करना है, हमारे को अपने सामान को रॉ मटेरियल के तौर पे नहीं बेचना है, बल्कि उसको तैयार माल के तौर पे, फर्निश्ड गुड्स के तौर पे हमारे को बेचना है, ताकि हमारे को ज़्यादा प्रॉफिट मिल सके और हम क्या कर सकते हैं, अपने आप अपनी कंट्री को ज़्यादा प्रॉस्पेरस हम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी कुछ क्या थी, इंपॉर्टेंस थी, ध्यान रखना, पाँच नंबर का क्वेश्चन बन जाता है। अब एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो कैसे इंडस्ट्री के साथ जो है बहुत ज़्यादा रिलेट करता है, बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। कैसे देखो, agriculture and industries are not exclude from each other, एक दूसरे से अलग नहीं है। इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करो। बेटा ये क्वेश्चन ना थ्री मार्क्स का आता है, पाँच नंबर का तो ये क्वेश्चन नहीं आता, थ्री मार्क्स का ही आता है और थ्री मार्क्स का ही आपके पेपर में भी आएगा। या फिर ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से भी बन जाता है, explain how industry and agriculture move hand in hand, यानी कि दोनों हाथ मिला के आगे बढ़ते हैं। तो कैसे, थ्री पॉइंट्स हैं, agriculture and industry we can not separate both the sector because they are inter related, बहुत दूसरे जो है एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। Industries, wait, industries give gives a major boost in to agriculture. अरे क्या हो रहा है ये, सॉरी, वेट, हाँ, Industries gives a major boost to agriculture by raising its productivity by providing them tools and products as the fertilizers etc. अब देखो क्या होता है, इसको मैं आपको बहुत ही बेसिक तरीके से समझाऊं तो इंडस्ट्रीज़ में काम करने वाले वर्कर होते हैं, भूख लगेगी ना, खाना कहाँ से खाएंगे? एग्रीकल्चर से ना, खेती करेंगे, खे-, मतलब वो तो नहीं करेंगे, जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स होंगे उनसे खाएंगे, अपना पेट वेट भरेंगे, ठीक है। प्लस, अ, मान लीजिए एग-, अ, आपकी इंडस्ट्रीज़ को रॉ मटेरियल की ज़रूरत है, कहाँ से आएगा? एग्रीकल्चर से ही आएगा ना, ठीक है। अगर आपको बिस्किट, आपकी बिस्किट बनाने की फैक्ट्री है तो गेहूं की ज़रूरत होगी, आटे की ज़रूरत होगी, तो वो कहाँ से आएगा? गेहूं से आएगा, यानी कि एग्रीकल्चर से आएगा। तो यहाँ पर हमने क्या समझा कि इंडस्ट्रीज जो है वो एग्रीकल्चर पे पूरी तरीके से डिपेंड है अपनी ग्रोथ के लिए, ठीक है। अब अगर हम बात करें एग्रीकल्चर सेक्टर की, तो एग्रीकल्चर सेक्टर को अगर मान लीजिए अपनी खेती, अपनी खेती को बढ़ाना, बढ़ाना है, प्रोडक्शन को बढ़ाना है, तो क्या कराएगा वो? उसको मशीनों की ज़रूरत होगी, मशीनें कहाँ से आएंगी? इंडस्ट्रीज से आएंगी। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि आपकी एग्रीकल्चर जो है वो इंडस्ट्री से बहुत ज़्यादा इंटर रिलेट करती हैं और दोनों जो है हैंड इन हैंड करके move in hand in hand चलती हैं। देखो इंडस्ट्री जो है अपनी रॉ मटेरियल के लिए एग्रीकल्चर पे डिपेंड करती हैं और जो आपका इंडस्ट्री और आपका जो एग्रीकल्चर है वो अपनी मशीन्स के लिए, टूल्स के लिए, फर्टिलाइजर्स के लिए किसी पे डिपेंड करता है? इंडस्ट्रीज पे डिपेंड करता है। इसलिए we can not separate both these factors. अब अगर हम बात करें आपकी नेशनल इकोनॉमी में इंडस्ट्री का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन होता है, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो हमारे इंडिया का टोटल जो जीडीपी होता है, जीडीपी मतलब होता है एक देश की जो पूरी इनकम होती है ना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलते हैं उसको, जीडीपी की फुल फॉर्म होती है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो ये जो जीडीपी है, इस जीडीपी में हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पता है कितना रोल प्ले करता है? हमारे जीडीपी का टोटल 17% जो होता है वो कहाँ से आता है? इंडस्ट्रीज से आता है, ठीक है बच्चा। अब आप सोच रहे होंगे कि 17% तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन ज़्यादा नहीं है, ये बहुत कम है, ठीक है। अगर हम बात करें आपकी south east east Asian countries की, जैसे कि, अ, ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में कौन-कौन आ जाएगा आपका? ईरान, इराक पूरा जो एरिया आ जाएगा, ये सारी कंट्रीज़, गल्फ कंट्रीज़ आ जाएंगी इसमें। तो यहाँ पे इकोनॉमी का, अ, इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री का जीडीपी में पता है कितना परसेंट योगदान है? 25 to 35%। On, on the other hand we are just contributing only 17% in our GDP. This is very low, so we need to improve our percentage in the GDP, ठीक है। इसके लिए क्या कर रहे हैं, इसके लिए गवर्नमेंट कर रही है the National Manufacturing Competitiveness Council has been set up by the government to make appropriate policy measure to improve the productivity. अब हम लोगों ने एक टारगेट रखा है कि every decade we will increase our contribution in GDP by the 12%. अभी फ़िलहाल ये एट टू टेन परसेंट है, बट हमारी क्या कोशिश रहेगी अगले आने वाले 3 डिकेज में कि हम इसको 12% करें। और इसमें कौन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है? हमारा एनएमसीसी। अच्छा वैसे बेटा इसकी फुल फॉर्म नहीं आती है पेपर में, ठीक है, तो फिर भी आपको सिंपल से याद करना है। क्वेश्चन भी कम ही बनता है कि क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है, बट जो भी है चैप्टर में था तो हमें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट स्लाइड में अब हम पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल लोकेशन, ठीक है। Now we will move to the industrial location. Industrial location का मतलब होता है कि हम अपनी इंडस्ट्रीज़ को कहाँ पर सेटअप करें कि हमारे को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, so that we can extract more and more profit, ठीक है। तो लोकेशन के लिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बहुत सारे फैक्टर हैं जो एक कंट्री, एक इंडस्ट्री के स्टैब्लिशमेंट को अफेक्ट करते हैं। For example availability of the raw material, यानी कि कच्चा माल, labour, capital, power and market etcetera. Where all these things are available we will establish our industry in that place. But I will tell you, ये सारी चीज़ें एक जगह मिलना बिल्कुल इम्पॉसिबल है, मिल ही नहीं सकती हैं, ठीक है। It is really very impossible to find all this factor in one place. तो हम लोग अब क्या करेंगे, what we will do consequently, यानी कि दुष्परिणाम स्वरूप Manufacturing activities tend to locate at the most appropriate place where all the factors of industrial location are either available or can be arranged at low cost. यार तो ये सारे फैक्टर एक जगह अवेलेबल हो जो कि बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, ये सारे फैक्टर्स को एक जगह में अवेल करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और ऐसे करेंगे कि वहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाए without and in very low cost. ऐसा ना हो कि हमारे को, अ, रॉ मटेरियल बहुत ही ज़्यादा पैसे में करके लाना पड़ता है, तो ट्रांसपोर्ट वगैरह जहाँ पे हमारे को सस्ते से दरों में अवेलेबल हो जाएगा, सस्ते पैसों में अवेलेबल हो जाएगा, हम वहीं पर अपनी इंडस्ट्रीज़ को इस्टेब्लिश करेंगे, ठीक है। अब देखो जहाँ पर एक फैक्ट्री इस्टेब्लिश होती है ना बेटा, वहाँ पर क्या होता है, शहरीकरण, अर्बनाइजेशन भी शुरू हो जाता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि industrial growth follow the urbanisation, ठीक है। यानी कि जहाँ पर आपकी इंडस्ट्रीज बढ़ेंगी वहाँ पर आपका अर्बनाइजेशन का प्रोसेस भी शुरू हो जाएगा। कैसे, देखो मान लीजिए यहाँ पर एक इंडस्ट्रीज लग गई हैं, कहाँ गया, यहाँ पर आपकी इंडस्ट्रीज लग गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आसपास के एरिया में कुछ भी नहीं था पहले, लेकिन अगर यहाँ पर कोई फैक्ट्री लगी है तो गाँव से लोग यहाँ पे काम करने भी आएँगे। अब जो लोग गाँव से काम करने आएँगे, क्या वो रोज़ छुट्टी होने के बाद गाँव जाएँगे? <laughs> नहीं जाएँगे ना, क्या करेंगे, आसपास के एरिया में घर लेके रहेंगे, ठीक है। तो इन लोगों ने यहाँ पर ही रहना शुरू कर दिया। यहाँ पे मतलब जहाँ पे छोटी सी जगह थी, यहाँ पे इन्होंने अपने घर वर बना के रहना शुरू कर दिया। फिर यहाँ पर ये अपनी फैमिलीज़ को भी ले आए, ठीक है। अब यहाँ पर उनकी फैमिली भी रह रही है। अब देखते हैं यहाँ पे कोई स्कूल ही नहीं है बच्चों को भेजने के लिए, तो क्या होगा। अब यहाँ पर कुछ लोग सोचेंगे यार यहाँ पे स्कूल लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना वर्कर्स के बच्चे हैं, पढ़ते लिखते हैं नहीं, स्कूल लगा देंगे तो हमारा भी प्रॉफिट होगा, वो अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भी भेजेंगे। फिर यहाँ पर स्कूल स्टैब्लिश हो जाएगा, ठीक है। अब स्कूल स्टैब्लिश हो गया, अब देखेंगे कुछ मूवीज़ हॉल वाले देखेंगे कि अरे यहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं, क्यों ना हम अपने यहाँ पे अपना सिनेमा हॉल कर दें ताकि लोग जो हैं अपने एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ घूमने आएँ, ठीक है। फिर यहाँ पर धीरे धीरे क्या होगा, छोटी मोटी मार्केट इमर्ज होने लग जाएँगी। फिर धीरे धीरे क्या होगा, यहाँ पे मॉल्स वगैरह डेवलप हो जाएँगे। तो हम क्या देखते हैं, यहाँ पर एक पूरा अर्बनाइजेशन का प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो that is why it is said that urbanisation growth follow the, sorry industrial growth follow the urbanisation, ठीक है। और फिर जैसे जैसे आपका अर्बनाइजेशन का सेक्टर डेवलप, अ, अर्बनाइजेशन होगा ना, वैसे वैसे आपकी फैसिलिटी भी बढ़ेंगी। जैसे कि कौन कौन सी फैसिलिटी, Banking services, insurance service, transport facility, labours भी आ जाएंगे, ठीक है। कंसल्टेंट, फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ जो है वो यहाँ पर धीरे धीरे ग्रोथ करेंगी और अर्बनाइजेशन जो है वो फ्लोरिश हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं एक इंडस्ट्री का ग्रोथ करने से आपके देश का शहरीकरण भी होता है। अब देखो एग्लोमरेशन इकोनॉमी का मतलब क्या होता है, ये पॉइंट समझना बहुत ज़रूरी है। पेपर में टू मार्क्स का क्वेश्चन आ जाएगा। अब आप सोचेंगे यार ये तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं था, बहुत छोटा सा लिखा हुआ है। देखो क्या होता है, आपने कभी ये सोचा है कि क्यों सारी आईटी सेक्टर की जो इंडस्ट्री होती है वो बैंगलोर में जाती हैं? कभी सोचा है आपने? और जितनी भी आपकी ऑटोमोबाइल सेक्टर है वो कहाँ पर है आपका? हरियाणा के मानेसर में है, ठीक है। और अगर बात करें गुड़गांव की और नोएडा की, तो यहाँ पर सारा आपका कहाँ क्या है, यहाँ पे सारी एमएनसीज है, ठीक है, मल्टीनेशनल कंपनी है। तो पता है क्या होता है, मान लीजिए सारी की सारी आईटी सेक्टर, यहाँ पे कोई एक आईटी सेक्टर डेवलप हुआ, आईटी की कंपनी यहाँ पे स्टार्ट हुई, स्टार्टअप स्टार्टअप जो है शुरू हुआ, अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, तो जो दूसरी कंपनी होगी ना आईटी सेक्टर की जो आगे खुलने वाली होगी या नई जो है ओपन होने वाली होगी, तो वो भी यहाँ आसपास की ही लोकेशन देखेगी। पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसको लगता होगा कि अगर एक खुल गई है तो यहाँ पर कॉम्पिटिशन दे सकती हूँ मैं यहाँ पे आके, तो यहाँ पर ही दूसरी फैक्ट्री जो है जो है स्टैब्लिश हो जाएगी। यही रीज़न है कि एक स्पेसिफिक एरिया में स्पेसिफिक तरीके की जो जो कंपनियाँ होती हैं वो ओपन होती हैं, ठीक है। गुड़गांव में हमारा क्या देखने को मिलता है, गुड़गांव नोएडा में एमएनसी सारी कंपनी मिल जाएंगी आपको। ऑटोमोबाइल सेक्टर जो है आपका मानेसर में डेवलप हो रखा है, आईटी मोबाइल का सेक्टर, आईटी बोल रहे हैं, आईटी सेक्टर जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सेक्टर जो है, और जितनी भी आपकी e learning platform Vedantu, Byju's वगैरह के जो हेडक्वार्टर हैं वो भी आपके कहाँ पे देखने को मिलते हैं, आपको सारे बैंगलोर में देखने को मिलते हैं। उसका पीछे रीज़न ये है कि सब लोग एक तरीके की कंपनियां एक ही जगह में आके स्टैब्लिश होना चाहती हैं, इसको ही बोलते हैं एग्लोमरेशन इकॉनमी। तो इस पढ़ लेते हैं एक बार। Many industries tend to come together to make use of advantages offered by the urban centres. यहाँ आसपास में क्या था ना, आईटी सेक्टर वाला पूरा अर्बन सेक्टर जो है वो डेवलप हो गया था, सारे लेबर्स यहाँ पे आ गए थे। अब देखो यहाँ पर एक फैक्ट्री लगी, यहाँ पे लेबर आ गए। अब दूसरी फैक्ट्री यहाँ पर इसलिए होगी ताकि यहाँ पर एक तो उसको कॉम्पिटिशन मिल पाए और यहाँ के जो लेबर, यहाँ पे काम करने वाले लेबर जो जॉब छोड़ेंगे वो दूसरी जगह यहाँ पर उसको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर एक ही तरीके के लेबर रहते होंगे, एक ही तरीके के, एक ही काम में स्किल्ड होंगे, है ना। इसीलिए यहाँ पर सारी कंपनियां जो है वो आके एक ही जगह पे स्टैब्लिश होती हैं। ओके ओके अब देखो यहाँ पर जो मैं आपको बता चुकी हूँ ना, वही यहाँ पे पढ़ना है आपने, इंडस्ट्री मार्केट लिंकेजेस, यानी कि एक इंडस्ट्री का एक मार्केट से क्या रोल होता है, क्या लिंकअप होता है, वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले आप क्या करते हो, इनपुट डालते हो। इनपुट का मतलब होता है आप रॉ मटेरियल खरीदते हो, पैसा लगाते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो, ठीक है। अब रॉ मटेरियल खरीदने के लिए क्या करते हो आप, अपनी कंपनी लगाने के लिए क्या करते हैं, लैंड खरीदते हैं, ज़मीन खरीदेंगे। फिर यहाँ पर अपने काम, अपनी कंपनी में लेबर्स रखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल लगाएंगे, यानी कि पैसा इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। अपना इंटर एंटरप्रेन्योरशिप जो है यहाँ पे आप स्टैब्लिश करेंगे और अपनी कंपनी को एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेंगे, मतलब अपना स्टार्टअप करने के लिए पूरा सेटअप आप करेंगे, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी अपनी कंपनी में प्रोवाइड करेंगे और फिर अपनी फैक्ट्री में आप जब प्रोडक्शन को स्टार्ट कर देंगे तो क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी और मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जाएगी तो क्या होगा, आउटपुट निकल के आएगा, यानी कि प्रोडक्ट निकल के बाहर आएंगे, सामान तैयार होकर बाहर आएगा। अब वो जो तैयार माल है आपका, ठीक है, रेडी मार्केट जो आपका मतलब आप बिल्कुल कंप्लीट जो आपका गुड्स हैं, तैयार गुड्स जो हैं वो क्या होंगे, ट्रांसपोर्ट होकर मार्केट्स में जाएँगी। मार्केट्स में जाके आपका सामान बिकना शुरू होगा और जब आपका सामान बिकेगा तो क्या होगा बेटा, आपके पास पैसा आएगा। चीज़ों को बेचेंगे तो पैसा आएगा ना, प्रॉफिट आएगा, तो वो आपकी इनकम भी हो जाएगी। अब जो पैसा आपके पास आया उस पैसे का, अब उसमें से कुछ पैसे का इस्तेमाल आप क्या करेंगे, फिर से दोबारा से रॉ मटेरियल खरीदने में लगा लेंगे और जो बचा हुआ इनकम है वो क्या है, आपकी इनकम कह लो या फिर आपका प्रॉफिट कह लो। तो इस तरीके से आपने देखा ना कि कैसे इंडस्ट्री और मार्केट एक दूसरे से लिंक अप रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो जो अब जो पॉइंट रहेगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। Now we will discuss about how we classify the industries on the basis of different different basis होंगे, ठीक है। अब देखो मान लीजिए आप मार्केट जाते हैं, बल्ब खरीदते हैं, पेन नहीं दिख रहा होगा ना आप लोगों को, वेट, हाँ आप जाते हैं मार्केट, बल्ब खरीदा, ठीक है, पेन खरीदा, कॉपियाँ खरीदी, कपड़े खरीदे, और फिर आपने गेहूँ खरीदा, चीनी भी खरीद ली, ठीक है, और क्या खरीदा आपने, कूलर भी खरीद लिया मान लीजिए, ठीक है। तो एक ही मार्केट के अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिल गई ना, मिल गई ना। लेकिन कभी आपने देखा है कि सोचा है कि अगर हम इन सब चीज़ों को एक ही जगह बनाएँ तो क्या पॉसिबल होगा? बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं, it will, it can't possible कि आप इन सारी चीज़ों को एक ही जगह प्रोड्यूस कर लें, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए क्लासिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है ताकि आप इंडस्ट्रीज़ को पढ़ते समय आपको बहुत ही ईजी रहे कि हाँ ये एक तरीके की इंडस्ट्री है, ये दूसरे तरीके की इंडस्ट्री है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम रॉ मटेरियल के बेस पे अपनी इंडस्ट्रीज़ को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होती हैं आपकी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री, यानी कि ये ऐसी इंडस्ट्रीज़ होती हैं जिसका रॉ मटेरियल आपको एग्रीकल्चरल सेक्टर से यानी कि प्राइमरी सेक्टर से मिल जाता है, ठीक है। इसमें आपकी जो हो जाएगी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ हो जाएंगी, ठीक है, और कौन-कौन सी हो जाएंगी मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे। और अगर हम बात करें मिनरल्स बेस्ड इंडस्ट्री की, तो ये वो इंडस्ट्रीज होती हैं जिसका रॉ मटेरियल आपको आयरन के फॉर्म में, एल्यूमिनियम की फॉर्म में जो है मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये आपको क्या करना, इसके लिए आपको एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको आपके जो खनिज संसाधन होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, उनके ऊपर डिपेंड रहने की आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसमें आपका, अ, आयरन ओरी और एल्यूमिनियम ओरीज वगैरह जो है आ जाती हैं। अब अगर हम बात करें उनके रोल के ऊपर, इंडस्ट्रीज़ के मेन रोल के अकॉर्डिंग, मेन रोल के बेस पे हम कंट-, ए, इंडस्ट्रीज़ को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होता है बेसिक और key industry which supply their products to the raw material, uh, to, uh, as raw material to manufacture other goods, for example iron and steel. पढ़ के कुछ समझ में आया? नहीं आना है तभी तो हाँ आए वीडियो को देखने के लिए। मैं बताती हूँ। देखो क्या होता है, अगर आप देखो क्या होता है, दोबारा बताती हूँ। अ, जैसे आपने आयरन का इस्तेमाल किया, आयरन का इस्तेमाल क्यों करेंगे? मान लीजिए आपकी कोई कंपनी है, तो आपको वहाँ पे मशीनें लगानी है, तो मशीनें क्या प्लास्टिक से बनती हैं या लकड़ी से बनती हैं? लकड़ी से बन जाती है वैसे कुछ कुछ, लेकिन अब जो है कैसे बनती हैं, मॉडर्नाइज हो गए हैं अब तो। तो मॉडर्नाइजेशन के एरा में क्या हो रहा है, चीज़ें कहाँ से बनती हैं, लोहे से बनती हैं, आयरन से बनती हैं या फिर स्टील से बनती हैं। तो यहाँ पर हम जब अपना, कुछ इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं जो अपने फाइनल प्रोडक्ट्स को दूसरी कंपनी के लिए एक रॉ मटेरियल के तौर पे प्रोवाइड करती हैं, तो ऐसी इंडस्ट्रीज़ को हम क्या बोलते हैं, की इंडस्ट्रीज़ बोलते हैं। जैसे कि आपकी आयरन ओरी इंडस्ट्री हो गई। यानी कि एक ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पे आयरन को ले जाया जाता है, प्योरीफाई किया जाता है और उस आयरन को हम बाद में किसी ऐसी कंपनी को बेच देते हैं जो उस लोहे का इस्तेमाल करके शायद कार बना रही है, शायद हो सकता है टेबल्स बना रही हो, चेयर्स बना रही हो। तो यहाँ का जो आय, यहाँ इस वाली कंपनी के लिए जो आयरन था वो तो इस कंपनी के लिए कच्चा माल था ना, रॉ मटेरियल था। तो ये वाली जो कंपनी होगी ये क्या होगी, की इंडस्ट्री होगी, ठीक है। और अगर हम बात करें कंज्यूमर इंडस्ट्री की, तो ये वो इंडस्ट्री होती है जो जो कम्प्लीटली या डायरेक्टली वो ही उन्हीं प्रोडक्ट्स का, उन्हीं गुड्स का प्रोडक्शन करती है जो डायरेक्टली कंज्यूमर इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मान लीजिए इस वाली इंडस्ट्री की बात करें, ये आपकी कौन सी थी, कंज्यूमर इंडस्ट्री थी, क्योंकि इसने इस लोहे का इस्तेमाल किया चेयर्स बनाने के लिए, और चेयर्स उसने किसको बेची, हमारे घरों में डायरेक्ट हमारे को बेची, ठीक है। तो इसने हमारे को क्या, ये जो है ये थी कंज्यूमर इंडस्ट्री, और ये क्या थी, ये वाली जो थी आपकी की इंडस्ट्री थी। अब अगर हम बात करें कंज्यूमर इंडस्ट्री के एग्जाम्पल की, तो चीनी की इंडस्ट्री हो गई, यानी कि शुगर इंडस्ट्री हो गई, टूथपेस्ट इंडस्ट्री हो गई, पेपर इंडस्ट्री हो गई, ये सारी, ये सारा, इन सारे गुड्स का इस्तेमाल हम डायरेक्ट करते हैं, यानी कि कंज्यूमर को ये कंपनियाँ अपना सामान या इंडस्ट्रियाँ अपना सामान कंज्यूमर्स को डायरेक्टली सेल करती हैं, इसलिए इनको हम कंज्यूमर इंडस्ट्री कहते हैं। और जो कंपनी अपने तैयार माल को दूसरे दूसरे इंडस्ट्री को एज अ रॉ मटेरियल बेचती है तो उस इंडस्ट्री को बोलते हैं की इंडस्ट्री। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो you can follow me in my Instagram account, ठीक है। I will surely answer your all the queries. अगर हम बात करें कैपिटल इन्वेस्टमेंट की, तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट के बेस पे हम अपनी इंडस्ट्रीज़ को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होती है large scale industry. Large scale industry वो इंडस्ट्री होती है जहाँ पर हम बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और एक बहुत बड़ी कंपनी जो है वो बनाते हैं। If the investment is more than one crore, यानी कि एक करोड़ से भी ज़्यादा का अगर आपने इन्वेस्टमेंट करा है अपनी कंपनी को या अपनी इंडस्ट्री को स्टैब्लिश करने में, तो that will fall in the large scale industry. जैसे कि आयरन इंडस्ट्री हो गई, जितना भी ऑटोमोबाइल सेक्टर होता है ना, ये सारा आपका लार्ज स्केल इंडस्ट्री होती है, क्योंकि इनका रॉ मटेरियल एक तो भारी होता है, प्लस इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा लगती है इन कंपनियों में, ठीक है। और अगर हम बात करें आपकी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ की, तो यहाँ पर ना जो इन्वेस्टमेंट होती है वो वन करोड़ से कम की होती है। जैसे कि आपकी प्लास्टिक इंडस्ट्री हो गई है ना, आपकी टॉय इंडस्ट्रीज़ हो गई, आपकी बल्ब इंडस्ट्री हो गई, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री हो गई। यहाँ का इसका एक तो रॉ मटेरियल हल्का होता है, प्लस यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी थोड़ी कम लगती है, इसलिए हम इनको स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ बोलते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें on the basis of ownership, यानी कि स्वामित्व के आधार पे, स्वामित्व मतलब नहीं समझोगे हिंदी में, <laughs> देखो on the basis of ownership का मतलब होता है जब आप अपनी, जब आप मालिकाना हक के आधार पे अपनी इंडस्ट्रीज को डिवाइड करते हो, ठीक है। मालिकाना हक मतलब कौन मालिक है उसका। पब्लिक सेक्टर, देखो पब्लिक सेक्टर जो होता है ये एक ऐसी इंडस्ट्री होती है, कहाँ गया कर्सर, यहाँ पर है, रुक जाओ, येलो हो गया ना, इसको चेंज करते हैं पहले तो।
हाँ ठीक है। देखो पब्लिक इंडस्ट्री में क्या होता है ना, पब्लिक इंडस्ट्री में तो होता है ये ऐसी इंडस्ट्री होते हैं which are own by the government, directly owned by the government, ठीक है। ये जैसे कि एग्जांपल हो गया भेल, सेल, सेल मतलब होगा आप, अ, अ, सेल का फुल फॉर्म क्या होता है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मेरे माइंड में बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, सच में नहीं आ रहा है। अगर हम बात करें प्राइवेट सेक्टर की, ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर क्या होता है, प्राइवेट सेक्टर में it is the own and operate by a individual और अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, यानी कि पर्सनली लोग अपना खुद की जो स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं, कंपनियाँ स्टार्ट करते हैं, उसे हम बोलते हैं प्राइवेट सेक्टर। एग्जाम्पल आ जाएगा आपका टिस्को आ जाएगा, बजाज आ जाएगा, डाबर इंडस्ट्रीज आ जाएंगी और टाटा आ जाएंगे, रतन टाटा की है जो, ठीक है, ये तो काफ़ी अच्छा आपने बहुत सुना भी होगा, ये सारा प्राइवेट सेक्टर का एग्जाम्पल है। अच्छा बेटा, पेपर में क्या क्वेश्चन पूछ लेता है, हमेशा याद रखना पेपर में ना कुछ भी पूछ लेते हैं। तो पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं कि जो भेल है वो कैसे सेक्टर का एग्जाम्पल है, और ऐसे में आप लिख के आ जाता है प्राइवेट, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो भेल जो है वो आपका पब्लिक सेक्टर का एग्जाम्पल है। अब अगर हम बात करें जॉइंट सेक्टर की, तो ये ना मिश्रण होता है। मिश्रण मतलब आपको नाम से पता लग रहा होगा, जिसमें दो तरीके की इंडस्ट्रियाँ जो है मिलकर काम करती हैं। तो दीज इंडस्ट्री यानी कि joint sector industries are operate and the own by the public sector with simultaneously private sector, यानी कि यहाँ पे गवर्नमेंट भी होती है प्लस यहाँ पर आपका प्राइवेट सेक्टर यानी कि इंडिविजुअल और इंडिविजुअल्स ग्रुप भी मिलकर काम करते हैं और दोनों मिलकर अपनी कंपनी सेटअप करते हैं। यानी कि ऐसा हो सकता है कि फिफ्टी परसेंट शेयर गवर्नमेंट के होंगे, फिफ्टी परसेंट शेयर किसी प्राइवेट कंपनी के होंगे, ऐसे होता है, ऐसे काम करती हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल आपका हो जाएगा ऑयल इंडिया लिमिटेड, ठीक है, इसका एग्जाम्पल है ऑयल इंडिया लिमिटेड। पेपर में क्वेश्चन पूछ लेगा कि ऑयल इंडिया लिमिटेड किस प्रकार के, किस तरीके के सेक्टर का एग्जाम्पल है, तो जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्री का एग्जाम्पल है, राइट। अब अगर हम बात करें कॉपरेटिव सेक्टर की, तो आपने क्लास नाइन्थ में सोशलिज्म इन यूरोप पढ़ा होगा, जिसमें हमने क्या पढ़ा था कि मिलकर हम लोग सामूहिक तौर पे कॉर्पोरेट, कॉरपोरेशन के साथ मिलकर काम करेंगे, ठीक है। तो ये आपका सेम वैसा ही एग्जाम्पल है। तो ये ऐसी इंडस्ट्रीज होती हैं जहाँ पे जितने भी लोग काम करने वाले होते हैं ना, सब लोग मालिक होते हैं, यानी कि सब लोग मिलकर काम करते हैं और जो भी प्रॉफिट होता है सब लोग आपस में शेयर कर लेते हैं उसको। तो ऐसे इंडस्ट्रीज को बोलते हैं हम अपना कॉर्पोरेट सेक्टर, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख लेंगे अपना sugar industries in the Maharashtra, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे कौन सी इंडस्ट्री है, आगे आपको दिया हुआ है based on the bulk and the weight of raw material, यानी कि अगर आपका रॉ मटेरियल हैवी है तो उस इंडस्ट्री को क्या बोलेंगे, और अगर आपका रॉ मटेरियल हल्का है तो उस इंडस्ट्री को हम बोलते हैं लाइट इंडस्ट्री। हैवी इंडस्ट्री में आपकी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री आ जाएंगी, क्योंकि इनका रॉ मटेरियल बहुत ज़्यादा हैवी होता है, अगर आप दब जाओगे तो फिर तो पता ही नहीं क्या होगा, <laughs> ठीक है। और अगर बात करें लाइट इंडस्ट्रीज़ की, तो उसका रॉ मटेरियल हल्का होता है, जैसे कि आपका, अ, इलेक्ट्रॉनिक आइटम जितना भी होता है, कंप्यूटर वगैरह के पार्ट्स बनते हैं, स्विचेस होते हैं, बल्ब होते हैं, ये हल्के से तो होते हैं, ठीक है। तो जो इनकी इंडस्ट्री होती है वो आपकी लाइट इंडस्ट्री में काउंट होती है, राइट। तो बस बच्चे आपका आज का क्लासिफिकेशन वाला इतना ही पोर्शन था। पेपर में बहुत क्वेश्चन पूछता है कि how Can we divide our industry on the basis of weight of raw material. तो आपको यहाँ पे टू पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे। क्या पता दो मार्क्स का क्वेश्चन बन जाए, लेकिन मैं आपको बता दूँ ना, क्वेश्चन इस पर बहुत बनता है। अब पेपर में ना ये भी पूछ लेता है differences, what is the difference between public sector and the private sector, और या फिर ये पूछ लेगा what is the difference between joint sector and the corporate sector. आपसे इनके एग्जाम्पल पूछ लेगा, तो आपको ये सब चीज़ें लर्न करके चलनी पड़ेंगी साथ के साथ। कैपिटल इन्वेस्टमेंट के बेस पे हम कैसे अपनी इंडस्ट्रीज को डिवाइड करते हैं, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे तो लार्ज स्केल इंडस्ट्री हो जाएगी, कम इन्वेस्ट करेंगे यानी कि एक करोड़ से कम का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको जो है याद रखनी है। आई होप आपने आज के इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। In the next video lecture what we will discuss, we will discuss about the agro agro industries के बारे में। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने आज का सेशन एंजॉय किया, वैल्यूएबल लगा, नॉलेजेबल लगा, तो प्लीज़ लाइक करो, थम्स अप करके मुझे बताओ। अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करो यार, शेयर करो ताकि उनका भी भला हो सके। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि आपको नेक्स्ट सीरीज़ की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए। थैंक्स यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।